पहले आप इस वीडियो को देखिए।
आज की मनोरंजक खबर। लव ब्रेकअप ने लड़का लड़की को भिगो दिया। नई दिल्ली, आज दिन भर बारिश के मौसम में एक लड़का लड़की का प्यार बहने के बाद अंततः ब्रेकअप के समय आ गया।
दोस्तों, ये न्यूज़ वीडियो ai की हेल्प से फ्री बनाया गया है। आप भी इस तरह की मोबाइल से ai news video बनाकर 2024-25 में लाखों रुपए छाप सकते हैं। YouTube, Facebook पर ai news video upload करके आपको पता ही होगा, न्यूज़ वीडियो पे मिलियंस में व्यूज़ आता है, हमेशा ट्रेंड में चलता है। ai news channel grow करना उतना ही आसान है जितना फ़ोन कॉल पे झूठी बातें करना, क्योंकि इस कैटेगरी में हर रोज़ अनलिमिटेड ट्रेंडिंग टॉपिक मिलेगा। वीडियोस बनाने के लिए बिना कुछ सोचे समझे इस निश पे काम शुरू कर दो। इस वीडियो में बताया गया है स्टेप बाय स्टेप आप कैसे मोबाइल से ai news video बना सकते हो फ्री में। ऐसा ai news video बनाने के लिए सिर्फ इन सिंपल फोर स्टेप्स को फॉलो करना है। But don't miss out the four one, क्योंकि इन थ्री स्टेप्स में हम जो कुछ भी करेंगे उनको हम फोर्थ स्टेप में इम्प्लीमेंट करेंगे। So let's start with step one. AI news video बनाने के लिए सबसे पहले आपको चाहिए ai news anchor जो इन लोगों की तरह वीडियो में बोलेगा। ओके, तो आपको गूगल पे सर्च करना है आइडियोग्राम ai पहली वाली वेबसाइट पर क्लिक करके साइन अप कर लेना। अब आपको यहाँ पर कुछ इस तरह का प्रॉम्प्ट टाइप कर देना है और ऐसे ही प्रोफेशनल ट्वेंटी प्रॉम्प्ट्स हैं इस पीडीएफ में। पीडीएफ का डाउनलोड लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में है। ये पीडीएफ सिर्फ मेरे सब्सक्राइबर्स के लिए है। अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आपको सब्सक्राइब कर लेना है। ओके, तो प्रॉम्प्ट टाइप करने के बाद यहाँ जनरेट पर क्लिक कर देना है। कुछ ही सेकंड में फोर ai इमेज तैयार हो जाएगा। आपको जो अच्छा लगे उसे डाउनलोड कर लेना। अब आपको न्यूज़ स्क्रिप्ट और ai जनरेट anchor वाला फोटो को मिलाकर ai news video तैयार करना है। इसके लिए हम इस ai ऐप का इस्तेमाल करेंगे। इस ऐप का प्रो वर्जन कहाँ से डाउनलोड करना है वीडियो के लास्ट में बता दूंगी। ओके, तो इस ऐप को ओपन करना है। ओपन करते ही आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखेगा। सिंपली आपको क्रिएट पे क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पर क्लिक करके न्यूज़ स्क्रिप्ट को टाइप कर देना है। अब आपको ठीक इसके नीचे चेंज वाले बटन पर क्लिक करके वीडियो का रेशो सिक्सटीन नाइन्स को सिलेक्ट कर लेना है। अब आपको यहाँ पर बहुत सारा पर्सन देखने को मिलेगा। सिंपली यहाँ पे क्लिक करके आइडियोग्राम वाला ai जनरेट anchor का फोटो को अपलोड कर देना है। अपलोड करने के बाद बैकग्राउंड पे क्लिक करके ठीक उसी फोटो को अपलोड कर देना है।
अपलोड करने के बाद अच्छे से एडजस्ट करके अप्लाई पे क्लिक कर देना। ठीक चेंज के नीचे ऑडियो सेटिंग्स है तो सेटिंग्स वाले बटन पे क्लिक करके लैंग्वेज सिलेक्ट करना है। फॉर एग्जाम्पल मैं हिंदी लैंग्वेज में न्यूज़ वीडियो बनाना चाहती हूँ तो मैं हिंदी लैंग्वेज सिलेक्ट करूँगी। आपका स्पीकर मेल है या फीमेल यहाँ पे क्लिक करके सिलेक्ट कर लेना और अप्लाई बटन पे क्लिक करके क्रिएट बटन पे क्लिक कर देना। आप देख सकते हैं वीडियो मेकिंग का प्रोसेसिंग चल रहा है। वन से टू मिनट में न्यूज़ वीडियो तैयार हो जाएगा और आपके मोबाइल में ऑटोमेटिक सेव हो जाएगा। अगर आपका इंटरनेट स्लो होगा तो आपको फेल्ड वाला प्रॉब्लम फेस करना पड़ेगा, लेकिन आपको टेंशन नहीं लेना है। सिंपली रीट्राई वाले बटन पे क्लिक कर देना है। वीडियो तैयार हो गया। न्यूज़ वीडियो को और भी एंगेजिंग बनाने के लिए चलते हैं थर्ड स्टेप की ओर। वीडियो को प्रोफेशनल और एंगेजिंग बनाने के लिए आपको चाहिए होगा न्यूज़ इंट्रो और न्यूज़ टेम्पलेट और साथ ही न्यूज़ बैकग्राउंड म्यूज़िक। ये सभी मटेरियल्स सिर्फ मेरे सब्सक्राइबर्स के लिए मैंने डाउनलोड लिंक इस क्यूआर कोड में डाल दिया है, जो कि कॉपीराइट फ्री है। इस क्यूआर कोड को स्कैन करते ही आपको मिलेगा amazing news intro, viral templates और पॉपुलर न्यूज़ बैकग्राउंड म्यूजिक, साथ ही न्यूज़ वीडियो में यूज़ होने वाले आई कैचिंग ग्राफिक्स जो आपके वीडियो को और भी एंगेजिंग बना देगा। अब समय आ गया है इन सभी स्टेप्स को फोर्थ स्टेप में इम्प्लीमेंट करने का, तो फोर्थ स्टेप हमारे मैनेजर सर बताएंगे।
इन सभी स्टेप्स को फोर्थ स्टेप में इम्प्लीमेंट करने के लिए हम यूज़ करेंगे मोबाइल वीडियो एडिटिंग का सबसे पावरफुल और फ्री ऐप कैपकट का। इस ऐप को ओपन करते ही आपको न्यू प्रोजेक्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और AI generated news video को सिलेक्ट करके ऐड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब आपको वीडियो के लास्ट में आना है और यहाँ पे आप देख सकते हैं लोगो जो है कैपकट का, इसे डिलीट कर देना है। डिलीट करने के बाद वीडियो के स्टार्टिंग पॉइंट पे आना है और ओवरले पे क्लिक करके ऐड ओवरले पे क्लिक कर देना है। अब आपको न्यूज़ टेम्पलेट को सिलेक्ट करके ऐड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद न्यूज़ टेम्पलेट को स्क्रीन पे अच्छे से एडजस्ट कर लेना। एंड अब आपको यहाँ पे क्लिक करना है, देख सकते हैं यहाँ पे आपको रिमूव बीजी वाला ऑप्शन मिलेगा। इसके ऊपर क्लिक करके आपको यहाँ क्रोमाकी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। एंड यहाँ पे आप कुछ इस तरीके से ग्रीन स्क्रीन को क्रोमाकी कर लेना। क्रोमाकी करने के बाद आप देखेंगे तो वीडियो का जो मेन लेयर है बहुत ही लंबा है और टेम्पलेट बहुत ही छोटा है। तो एडजस्ट करने के लिए आपको टेम्पलेट पे क्लिक करना है और स्क्रॉल करके यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा डुप्लीकेट। इसके ऊपर क्लिक करके कुछ इस तरीके से आप एडजस्ट कर सकते हो अपने वीडियो के अकॉर्डिंग। आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से। तो कुछ इस तरीके से करने के बाद अब आपको क्या करना है, वीडियो का जो मेन लेयर है उसे सेलेक्ट करके इस फ्रेम में एडजस्ट कर देना है कुछ इस तरीके से। अगर आप चाहो तो इसे क्रॉप भी कर सकते हो। यहाँ पे आप देख सकते हैं क्रॉप करने के लिए यहाँ पे आपको करना क्या है, ये जो आपको यहाँ पे ऑप्शन दिख रहा है यहाँ पे क्लिक करके रिसाइज पे क्लिक कर देना है एंड कुछ इस तरीके से आप क्रॉप यहाँ से कर सकते हो। क्रॉप करने के बाद सही वाले आइकन पे क्लिक कर देना एंड यहाँ से कुछ इस तरीके से आप एडजस्ट कर सकते हो। ठीक इसी तरह से यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो अच्छे से एडजस्ट हो चुका है फ्रेम में। अब अगर आप बैकग्राउंड फ़ोटो वगैरह ऐड करना चाहते हो तो ठीक ऐड ओवरले पे क्लिक करके आप यहाँ फ़ोटो जो भी आप ऐड करना चाहते हो यहाँ से आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से किया था मैंने, तो इस तरीके से आप कर सकते हो। एंड इस फ़ोटो वाले लेयर को फ्रेम में सेट करने के लिए आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा। आप देख सकते हैं लेयर वाले ऑप्शन पे एंड कुछ इस तरीके से आपको इधर कर लेना है एंड आप देख सकते हो फ्रेम में फ़ोटो सेट हो चुका है। अगर आप कुछ लिखना चाहते हो तो यहाँ पे टेक्स्ट पे क्लिक करके ऐड टेक्स्ट पे क्लिक कर देना एंड यहाँ से आप कुछ भी टाइप कर सकते हो। टाइप करने के बाद कुछ इस तरीके से आप एडजस्ट कर सकते हो। बाकी यहाँ पे आपको बहुत सारा ऑप्शन मिल जाता है, एनिमेशन, इफ़ेक्ट्स, स्टाइल वगैरह का। तो आप कुछ इस तरीके से न्यूज़ वीडियो कैपकट में एडिट कर सकते हो। एडिट करने के बाद आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है एंड एक्सपोर्टिंग का प्रोसेसिंग स्टार्ट हो जाएगा। 100% एक्सपोर्टिंग होने के बाद आपके डिवाइस में वीडियो सेव हो जाएगा।